गर्मियों में गले को तर करने और गर्मी को दूर करने का तरबूज से अच्छा विकल्प और कोई हो ही नहीं सकता। तरबूज गर्मियों का सबसे खास फल है, जो न सिर्फ प्यास बुझाता है बल्कि भूख को भी शांत करता है। दोस्तों, आज की यह वीडियो खास फल तरबूज पर आधारित है। इस वीडियो में हम तरबूज के उन औषधीय गुणों की चर्चा करेंगे जिनके बारे में शायद आपको पता ना हो। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि तरबूज का संक्षिप्त इतिहास, तरबूज के पौष्टिक तत्व क्या हैं, तरबूज के फायदे क्या हैं और नुकसान क्या हैं। तरबूज का इतिहास। तरबूज आकार में बड़ा होता है या अंदर से लाल और बाहर से हरा होता है। तरबूज में 90% से ज्यादा पानी होता है। तरबूज मीठा, स्वादहीन और कड़वे तीनों रूपों में पाया जाता है। इसकी उत्पत्ति का स्थान दक्षिण अफ्रीका के कालाहारी मरुस्थल के आसपास बताया जाता है। कहा जाता है कि तरबूज की पहली फसल मिस्र में लगभग 5000 साल पहले उगाई गई थी। तरबूज को अक्सर राजाओं के कब्रों में रखा जाता था ताकि वो जिंदगी के बाद भी उन्हें पोषित कर सकें। माना जाता है कि तरबूज की खेती चीन में 10वीं शताब्दी में शुरू हुई और आज चीन तरबूज का सबसे बड़ा उत्पादक है। भारत में भी इसकी खेती बड़े स्तर पर होती है। चलिए आगे जानते हैं तरबूज के विभिन्न पौष्टिक तत्व के बारे में। तरबूज के पौष्टिक तत्व। तरबूज में मौजूद पौष्टिक तत्व हैं पानी, ऊर्जा, protein, fat, carbohydrate, dietary fibre, sugar. Minerals में इसमें पाया जाता है calcium, iron, magnesium, phosphorus, potassium, sodium, zinc इत्यादि। विटामिन में बहुत सारे विटामिन पाए जाते हैं जैसे vitamin C, thiamine, riboflavin, niacin, vitamin B six इत्यादि चीजें पाई जाती हैं। यह फल कई जरूरी पोषक तत्वों से भरा है, इसलिए यह शरीर से जुड़ी कई परेशानियों को दूर करने का काम कर सकता है। तरबूज फाइबर, पोटेशियम, आयरन और विटामिन ए, सी व बी से समृद्ध होता है, लेकिन इस फल को सबसे ज्यादा खास इसमें मौजूद लाइकोपीन नामक तत्व बनाता है। यह तत्व एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करता है और इसी से फल को गहरा लाल रंग मिलता है। कई अध्ययनों ने लाइकोपीन के लाभकारी प्रभाव का समर्थन किया है। यह ऑक्सीडेंट स्ट्रोक के जोखिम को कम करने के साथ साथ ब्लड प्रेशर को भी कम कर सकता है। लाइकोपीन के स्वास्थ्य लाभों की चर्चा हम आगे वीडियो में करेंगे। तरबूज के बारे में जानने के बाद आगे जानिए तरबूज खाने के फायदे क्या हैं। तरबूज खाने के फायदे। हृदय स्वास्थ्य। हृदय स्वास्थ्य के लिए तरबूज के फायदे बहुत हैं। शोध के अनुसार रोजाना तरबूज खाने या इसका जूस पीने से खराब कोलेस्ट्रॉल के संचय को रोका जा सकता है, जो हृदय रोग का कारण बन सकता है। अध्ययन के अनुसार तरबूज के इन हृदय स्वास्थ्य गुणों के पीछे तरबूज में पाए जाने वाला साइट्रालाइन नामक पदार्थ है। शोध में बताया गया है कि साइट्रालाइन जो होता है यह कोरोनरी धमनियों में प्लाक को कम करने में सहायक होता है। पाचन स्वास्थ्य के लिए, पाचन क्रिया को सुचारू रूप से चलाने के लिए तरबूज आपकी मदद कर सकता है। तरबूज में पानी की अधिकता होती है और पानी भोजन पचाने में सबसे अहम तत्व माना जाता है। इसके अलावा इसमें फाइबर भी पाया जाता है, जो पाचन तंत्र को स्वस्थ रखने के साथ साथ कब्ज, डायरिया व गैस जैसी समस्याओं से निजात दिलाने में मदद करता है। पेट की दिक्कतों से बचे रहने के लिए आप अपने दैनिक आहार में तरबूज को शामिल कर सकते हैं। वजन घटाने के लिए, वजन घटाने के लिए भी तरबूज के फायदे बहुत हैं। जो लोग अपने बढ़ते वजन से परेशान हैं वे अपने दैनिक आहार में तरबूज को शामिल कर सकते हैं। वजन कम करना तरबूज के सबसे अच्छे स्वास्थ्य लाभों में से एक है। तरबूज में कैलोरी की मात्रा कम होती है, जबकि फाइबर अधिक पाया जाता है। इसके अलावा यह शरीर को डिटॉक्सीफाई करने में भी सहायता हो सकता है। तरबूज जो है यह पेट को ज़्यादा देर तक भरा रख सकता है, जिसकी वजह से लोगों की भूख कम लग सकती है और लोग कम खा सकते हैं। ऐसे में वज़न कम करने के डाइट में स्नैक के तौर पर तरबूज को शामिल करना अच्छा विकल्प हो सकता है। यह रखता है हाइड्रेट। शरीर को स्वस्थ रखने के लिए हाइड्रेट रहना बहुत ज़रूरी है, यानी आपके शरीर में जल पर्याप्त मात्रा में होना चाहिए। डिहाइड्रेशन कई शारीरिक समस्याओं का कारण बन सकता है, जैसे कब्ज, कमज़ोरी, सिर चकराना, सिर दर्द, मुँह सूखना, पेट फूलना व लो बीपी आदि। तरबूज में पानी की अधिकता होती है, इसलिए यह शरीर को हाइड्रेट रखने का काम करता है। खासकर गर्मियों के दौरान निर्जलीकरण की समस्या ज़्यादा होती है, इसलिए डॉक्टर भी तरबूज का जूस पीने की सलाह देते हैं। यह शरीर को रिहाइड्रेट करता है और पेट को ठंडा रखता है। कैंसर कैंसर जैसी घातक बीमारियों के लिए तरबूज काफ़ी फ़ायदेमंद है। तरबूज में लाइकोपीन नामक तत्व पाया जाता है, जो कैंसर से बचाव कर सकता है। लाइकोपीन की वजह से तरबूज को लाल रंग प्राप्त होता है। यह एक शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट है, इसलिए यह शरीर में कैंसर को पनपने से रोक सकता है। एक अध्ययन के अनुसार लाइकोपीन में कीमो प्रिवेंटिव गुण मौजूद होते हैं, जो खासकर प्रोस्टेट कैंसर के जोखिम को कम कर सकते हैं। मांसपेशियों में दर्द, मांसपेशियों में होने वाले दर्द के लिए भी तरबूज फ़ायदा पहुँचा सकता है। यह खास फल इलेक्ट्रोलाइट्स और अमीनो एसिड साइट्रालाइन से समृद्ध होता है। कसरत करने के बाद गले की मांसपेशियों में होने वाले दर्द को शांत कर सकता है, इसलिए मांसपेशियों के दर्द से बचे रहने के लिए आप अपने दैनिक आहार में तरबूज को शामिल कर सकते हैं। रोग प्रतिरोधक क्षमता, इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए विटामिन सी से भरपूर होने के कारण तरबूज शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को मज़बूत करता है। इसके अलावा तरबूज में फाइबर भी पाया जाता है, जो पाचन क्रिया को स्वस्थ रखने का काम कर सकता है। वहीं आंतों का स्वास्थ्य अच्छे बैक्टीरिया के माध्यम से रोग प्रतिरोधक क्षमता में सुधार करने में सहायक हो सकता है। इस खास फल में विटामिन बी सिक्स भी होता है, जो प्रतिरक्षा प्रणाली को एंटीबॉडी का उत्पादन करने में मदद करता है। तरबूज में मौजूद विटामिन ए प्रतिरक्षा प्रणाली को नियंत्रित करता है और संक्रमण से बचाता है। एक स्वस्थ जीवन शैली के लिए इम्यून सिस्टम का मज़बूत रहना बहुत ज़रूरी है, इसलिए आप अपने दैनिक आहार में तरबूज को स्थान दे सकते हैं। दमा के लिए यहाँ फिर से तरबूज में मौजूद लाइकोपीन का लाभ देखा जा सकता है। यह एक यह एक प्रभावी एंटीऑक्सीडेंट है जो अस्थमा के मरीजों के लिए कारगर साबित हो। उच्च रक्तचाप नियंत्रण यानी कि हाई ब्लड प्रेशर को नियंत्रण करने के लिए तरबूज साइट्रालाइन नामक एमिनो एसिड से समृद्ध होता है, जो रक्तचाप के लिए फायदेमंद हो सकता है। तरबूज पोटेशियम का भी अच्छा स्रोत है, जिसे उच्च रक्तचाप को कम करने के लिए माना जाता है। पोटेशियम एक इलेक्ट्रोलाइट भी है, जो व्यायाम के दौरान रक्तचाप को नियंत्रित करता है। आंखों के लिए आंखों के लिए भी तरबूज के लाभ बहुत हैं। तरबूज विटामिन ए का अच्छा स्रोत है, जो आंख के रेटिना में पिगमेंट का उत्पादन करने में मदद करता है। इससे उम्र से संबंधित नजर के धुंधलेपन को दूर करने में मदद मिल सकती है। विटामिन ए को रेटिनॉल भी कहा जाता है, जो कम रोशनी में अच्छी दृष्टि को बढ़ावा देता है। मधुमेह यानी कि शुगर, तरबूज को डायबिटीज के मरीजों के डाइट में भी शामिल किया जा सकता है। दरअसल एक रिपोर्ट के अनुसार तरबूज में एंटीऑक्सीडेंट के साथ साथ एंटी डायबिटिक गुण भी होते हैं। तरबूज कोलेस्ट्रॉल से मुक्त होता है, इसलिए टाइप टू डायबिटीज को नियंत्रित करने में मदद कर सकता है।
हालांकि ध्यान रहे कि तरबूज के पोषक तत्वों के लिए इसे डायबिटीज डाइट में शामिल करते वक्त इसकी मात्रा का ध्यान रखें। बेहतर है कि इस बारे में डॉक्टर से परामर्श लिया जाए। हीट स्ट्रोक हीट स्ट्रोक को लू लगना भी कहते हैं। यह वो अवस्था है जिसमें गर्मी के कारण शरीर का तापमान बढ़ जाता है और ठंडा नहीं हो पाता है। इसकी होने के पीछे का कारण तेज गर्मी में अधिक समय बिताना और नॉन अल्कोहलिक तरल का कम सेवन करना। कई मामलों में यह घातक भी हो सकता है। वही तरबूज में पानी की मात्रा अधिक होती है, इसलिए यह शरीर को निर्जलीकरण से बचाने का काम करता है। तरबूज उन कुछ फलों में से एक है जो गर्मी में प्यास बुझाने और थकावट को दूर करने का काम करता है। शरीर में तरल की मात्रा बनी रहने से हीट स्ट्रोक ज्यादा प्रभाव नहीं डालता है। हड्डी स्वास्थ्य हड्डी स्वास्थ्य के लिए भी तरबूज के फायदे बहुत हैं। तरबूज विटामिन सी से भरपूर होता है, जो हड्डियों के लिए फायदेमंद माना जाता है। एक रिपोर्ट के अनुसार शरीर में विटामिन सी की कमी से स्कर्वी और हड्डियों में दर्द जैसी समस्या हो सकती है। मसूड़ों के लिए, ओरल हेल्थ के लिए भी तरबूज का सेवन किया जा सकता है। तरबूज में विटामिन सी से समृद्ध होता है और विटामिन सी दांतों और मसूड़ों के लिए बहुत फायदेमंद माना जाता है। इसके अलावा तरबूज में पानी की अधिकता होती है, इसलिए यह दांतों से प्लेग बैक्टीरिया को हटाने का काम कर सकता है। कोशिकाओं की क्षति में, जैसे कि हमने पहले बताया कि तरबूज में लाइकोपीन से समृद्ध होता है। लाइकोपीन वो खास तत्व है जो फ्री रेडिकल्स के कारण हृदय रोग से जुड़ी कोशिकाओं की क्षति को रोकने का काम कर सकता है। ऐसे में कोशिकाओं को स्वस्थ रखने के लिए तरबूज का सेवन लाभकारी हो सकता है। गर्भावस्था के दौरान तरबूज folic acid, calcium, vitamin A, iron जैसे पोषक तत्वों से समृद्ध होता है, जिनकी आवश्यकता गर्भावस्था के दौरान ज्यादा होती है। जलन सूजन की स्थिति में तरबूज में मौजूद लाइकोपीन एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट गुणों से समृद्ध होता है, जो जलन और सूजन जैसी स्थिति में फायदा पहुंचा सकता है। इसके अलावा तरबूज में कोलाइन नामक तत्व भी पाया जाता है, जो एंटीसाइसेटिव और एंटी इन्फ्लेमेटरी से समृद्ध होता है। ये दोनों तत्व शरीर में दर्द, सूजन व जलन की स्थिति में फायदा पहुंचा सकते हैं। शरीर में ऊर्जा के लिए, शरीर में ऊर्जा के स्तर को बढ़ाने के लिए तरबूज का नियमित सेवन कर सकते हैं। तरबूज विटामिन बी का अच्छा स्रोत है, जो शरीर में ऊर्जा को प्रवाह को बढ़ाने का काम करता है। तरबूज जरूरी विटामिन जैसे बी सिक्स से समृद्ध होता है, जो ऊर्जा के स्रोत माने जाते हैं। इसके अलावा तरबूज में पानी की मात्रा ज्यादा होती है, जो थकावट और प्यास को दूर कर खोई हुई ऊर्जा को वापस करती है। त्वचा के लिए, त्वचा के लिए भी तरबूज बहुत फायदेमंद है। इसमें पानी की अधिकता होती है, इसलिए त्वचा के सूखेपन को दूर कर स्किन को हाइड्रेट और मॉइस्चराइज करने का काम करता है। तरबूज विटामिन ए से भी समृद्ध होता है, जो त्वचा के बड़े रोम छिद्रों को कम कर सकता है। चेहरे के लिए आप तरबूज का फेस पैक बना सकते हैं। बालों के लिए, बालों के लिए भी तरबूज के बहुत फायदे हैं। तरबूज विटामिन सी से समृद्ध होता है, जो शरीर को गैर हीम आयरन का उपयोग करने में मदद करता है। गैर हीम आयरन स्वस्थ बालों को बढ़ावा देता है। स्वस्थ बालों के विकास के लिए कोलेजन की भी आवश्यकता होती है और तरबूज में मौजूद विटामिन सी कोलेजन को बढ़ावा देने में मदद करता है। यौन क्षमता, तरबूज के फायदे यही समाप्त नहीं होते। एक रिपोर्ट के अनुसार तरबूज में मौजूद साइट्रालाइन यौन संबंध के लिए फायदेमंद हो सकता है। साइट्रालाइन वो खास तत्व है जो इरेक्टाइल डिस्फंक्शन यानी कि यौन रोग को सुधारने का काम करता है। कब्ज के लिए तरबूज, पाचन तंत्र खराब होने पर कब्ज हो सकती है, जिसमें व्यक्ति का मल सख्त हो जाता है और मल त्याग में कठिनाई आती है। कब्ज बच्चों वृद्धों और गर्भवती महिलाओं में आम है। कब्ज दुनिया भर में सबसे आम गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल की शिकायत है, जिसके सालाना दो मिलियन से अधिक मामले सामने आते हैं। इस स्थिति को सुधारने के लिए तरबूज आपकी मदद कर सकता है। तरबूज में जल और फाइबर जैसे पोषक तत्व की अधिकता होती है, इसलिए यह कब्ज की समस्या से निजात दिला सकता है। एनीमिया के लिए, अगर शरीर को पर्याप्त आयरन न मिले तो एनीमिया की समस्या हो सकती है। वहीं विटामिन सी और फोलिक एसिड के साथ आयरन मौजूद होता है, जो एनीमिया से बचाव के लिए उपयोगी हो सकता है। ऐसे में खून की कमी होने से बचाव के लिए तरबूज को डाइट में जरूर शामिल करें। तनाव से मुक्ति के लिए, तनाव से मुक्त पाने के लिए भी तरबूज का सेवन किया जा सकता है। तरबूज में विटामिन सी से समृद्ध होता है, जो एंटी स्ट्रेस के रूप में जाना जाता है। विटामिन सी एक प्रसिद्ध एंटीऑक्सीडेंट है, जो चिंता, तनाव, अवसाद व थकान को दूर करने और मनोदशा को ठीक करने का काम करता है। आगे इस वीडियो में और हम जानेंगे तरबूज के नुकसान क्या क्या हैं। इसमें कोई दो राय नहीं कि तरबूज एक गुणकारी फल है, लेकिन इसका अत्यधिक सेवन कुछ शारीरिक समस्या भी खड़ी कर सकता है। आगे इस वीडियो में हम जानेंगे अत्यधिक सेवन करने से तरबूज के क्या दुष्प्रभाव हो सकते हैं। पेट संबंधित परेशानियां, जैसा कि हमने देखा है तरबूज के अधिकांश लाभों को लाइकोपीन के लिए जिम्मेदार ठहराया जा सकता है, लेकिन यह यौगिक कई साइड इफेक्ट का कारण भी बन सकता है। अगर फल अधिक मात्रा में खाया गया तो लाइकोपीन के ओवरडोज के चलते मतली, उल्टी, अपच और दस्त लग सकते हैं। हाइपरकलेमिया, तरबूज के अधिक सेवन से हाइपरकलेमिया हो सकता है, जिसमें पोटेशियम का स्तर सामान्य से अधिक हो जाता है, जिससे हृदय संबंधित समस्याएं जैसे अनियमित दिल की धड़कन और कमजोर नाड़ी हो सकती है। एलर्जी, कुछ व्यक्तियों को तरबूज से एलर्जी हो सकती है। दोस्तों, ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं आपको अगले नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।